अस्सलाम वालेकुम students, how are you? Hope so आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आज हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं अपना geography का लेसन। चैप्टर नंबर फाइव हम पढ़ रहे थे तो वहीं से हम कंटिन्यू करेंगे। मैं आज के क्लास में आप लोगों को welcome करती हूँ। जी क्लास सेवन ये है हमारा आज का टॉपिक। टॉपिक का नाम है आपका पेज नंबर फिफ्टी थ्री पे है, what is a climate change denier. Denier कहते हैं इनकार करने वाले को। हम देखेंगे क्लाइमेट चेंज डिनायर कौन है और ये कौन लोग हैं, किसको कहा जाता है, इस टर्म का मतलब क्या होता है। तो ये हम आज के लेक्चर में देखेंगे। चैप्टर नंबर फाइव है आपका, पेज नंबर फिफ्टी थ्री है। जी तो हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं, बुक से रीडिंग करते हैं। आपके सामने आपको पिक मिल गई होगी और जहाँ पे मैंने अंडरलाइन किए हुए हैं वर्ड्स वो आपने कट नहीं करने, ये इंपॉर्टेंट टर्म्स थी जिनको हमने अंडरलाइन किया हुआ है, ठीक है। अब हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। What is a climate change denier, तो रीड कर लेते हैं इसको। Some businesses and individuals, individual कहते हैं इनफरादी एक फ़र्द को, do not agree, ठीक है, इस बात से एग्री नहीं करते, विद the scientist, scientist की बात से, about why the planet is heating up and why the climate is changing. तो जैसा कि हमने पीछे पढ़ा था कि जो साइंटिस्ट हैं उनका कहना ये है कि इंसानी सरगर्मियों की वजह से और हमारे अपने जो बिजनेसेस हैं उनकी वजह से हमारा ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट होता है, उससे ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं वो हमारे एटमॉस्फेयर में दाखिल होती हैं, जिसकी वजह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है। तो कुछ बिजनेसेस और कुछ लोग ऐसे हैं जो उन साइंटिस्ट की इस बात को इसके साथ एग्री नहीं करते। उनका कहना है कि ये जो है, जो साइंटिस्ट बात कर रहे हैं कि जो हमारा प्लेनेट है अर्थ, वो हीट अप क्यों हो रहा है डे बाय डे और ईयर बाय ईयर, और क्यों क्लाइमेट चेंज हो रहा है। नेक्स्ट रीडिंग है आपकी, a smaller group thinks that urgent action is not needed. उनमें से एक स्मॉल ग्रुप जो है लोगों का, उसका कहना ये है कि अर्जेंट एक्शन जो है ना वो हमें नहीं लेना चाहिए इस पे, because क्योंकि things on earth change over time, कि जो भी कुछ हमारी दुनिया में हो रहा है वो टाइम के साथ साथ ही खुद ब खुद चेंज हो रहा है। And that we are just in a natural cycle of more challenging weather patterns and a hotter earth, कि जो कुछ भी हमारे साथ हो रहा है, जो वेदर और क्लाइमेट चेंज हो रहा है, day by day patterns change हो रहे हैं वेदर के, इसमें हमारी सरगर्मियों का कोई लेना देना नहीं है। ये एक नेचुरल साइकिल है जिसको हम फेस कर रहे हैं और नेचुरल प्रोसेस है कि अर्थ का जो क्लाइमेट है वो डे बाय डे चेंज हो रहा है। इन्वायरमेंटलिस्ट, इन्वायरमेंटलिस्ट कहते हैं बेसिकली जो साइंटिस्ट हैं जो इन्वायरमेंटलिस्ट होते हैं, जो इन्वायरमेंट को एनालाइज करते हैं और उसकी चेंजेस को एनालाइज करके कैलकुलेट करते हैं कि क्या चेंजेस हो रही हैं और इसकी बेहतरी के लिए हमें क्या करना चाहिए। एक्सपर्ट्स होते हैं जो इन्वायरमेंट के, उन्हें हम एनवायरमेंटलिस्ट कहते हैं। Have given the individuals and groups who actively resist the facts the Name climate change deniers, ठीक है। तो जो हमने ऊपर टर्म पढ़ी थी what is climate change denier, तो वो इन्हीं लोगों को कहा जाता है जो क्लाइमेट चेंज का इनकार करते हैं, उसको डिनाई करते हैं। तो जो साइंटिस्ट हैं उन्हें, उन्होंने इन लोगों को जो मज़ाहमत करते हैं, रेजिस्ट करते हैं, इनकार करते हैं इस बात का कि क्लाइमेट चेंज हमारी वजह से हो रहा है, तो उन्हें साइंटिस्ट जो हैं उन्होंने क्या नाम दिया है, क्लाइमेट चेंज डिनायर्स का। ये था आपका आज का लेक्चर और इसको आपने फुली याद भी करना है और आपने इसको राइट भी कर लेना है नोटबुक्स पे, और आपका जो होम टास्क है उसकी स्लाइड आपके साथ शेयर कर दी जाएगी, उसको आपने नेक्स्ट जो है वो ग्रुप में सबमिट करवाना है with your name on time. Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।